हलो दोस्तों वश्कार, आज का टोपिक है कि क्या साजहां का काल एक स्वर्णिंग काल था या नहीं था इस समझ में हम लोग चर्चा करेंगे, मेरा लेशन प्लान है भूमी का जिसमें मैं बताऊंगा कि इसमें बहुत सारे जो स्कॉलर्स हैं उनका एक मत नहीं है साजहां का काल उननती का काल था, सम्ष्डी का काल था, एक्सपेंशन ओप इंपायर मने साजहां के पीरियर दौरान मुगल समराज का और भी स्कॉलर्स हुआ, साजहां ने बहुत सारे बिंदवानों को, हिंदूों को, मुसलिम को आस्रे दिया और इसके बार साज आहां के समय में जो अस्थापत कला या जिसको बास्तु कला करते हैं में क्या-क्या विकास हुआ उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे रिलियस पॉलिसी बने साज आहां की धार्मिक मिति क्या रही और फाइनली कंक्लूजन नहीं हम लोग मिसकर से पहुचेंगे कि आखिर साज आहां का काल स्वाडनिम काल था या नहीं था दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मैं जो भी आपको लेक्षर देता हूँ उसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखता हूँ ताकि आपको फाइदा पहुचे तो आप उसको खोल करके ज़रूद देखिए मेरा जो चैनल है उसका नाम है हेजे आईयस अकेडमी इन दौर आप यूटूब पर उसको सेर करें सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट खोरें आपको सेक्रो वीडियो मिलेंगे तो आएए चलते हैं साजहां के स्वाडनिम काल के समझ में चर्चा करने के लिए तो दोस्तों बहुत सारे जो यूरोपियन इतिहास कार है वो यह नहीं मानते हैं कि साजहां का जो पीरियड था वो मदिकाल का स्व कहें नहीं था और इसका सबसे बड़ा स्मुक्रता तो भी एए श्मीत पाल शाजहां नतो एक जवदस्ता हैं इनचीप था अर्मी को सही डंग से लीड कर पाया और नो और आर्मी को सही डंग से व्युश्तित कर पाया और उनका कहना था कि इसी कारण से उनके रहते हुए औरंजेव ने दाराशिकों को हराया और साज आहां को बंधग बना दिया। जजनाज सरकार ने बताया कि साज आहां काफी परिस्मिक बादसा थे। लेकिन उन्होंने मुगल सासन के पतन का बीज भी बो दिया। एल स्रिवास्तव ने कहा कि उनका जो रिलिजस पॉलिशी था वो धर्मांद पर अधारित था एक पक्षिय था भेदवाव पून था हिंदुों के प्रती और बाद में उन्ही की धार्मिक पॉलिशी को औरंजेव ने जवदस डंग से शुरू किया और जिसका परणाम बाद म समय में काफी विद्रोग हुए हलांकि एकान में और गुजरात में जवर्दस आकाल पड़ा कांधार में और फ्रॉंटर इलाके में सीमा छेत्र में खाज करके उत्तर पस्मित छेत्र में जवर्दस्त यूद्ध लाड़ा गया साजहां ने बाद में आमदनगर को कबजा कर लिए और गोलकुंड़ा और विजापूर को अपना अधिनस्ता स्युकार करवाया लेकिन इसके बाबजूर साजहां का जो समय काल था वह स्वार्णिम काल था तो दोस्तों आईए अब हम चर्चा करते हैं कि आखिर साजहां का पिरियड स्वार्णिम काल था या नहीं था इसी पिरियड में हुआ इसका कारण यह था कि साजहां के पिरियड में अपेक्षाक्रित कम लडाई हुए जगड़े हुए और शांती का बातावन भ्याप था और जिसके कारण से उत्त्रोत्त्तर समराज में आर्थिक विकास हुआ पहले जिस परगना कारेवें लेंड रि कि किस तरह से जाटने और सत्नामियों ने और जब के समय में विद्रो किया था ऐसा विद्रो हमें साजहां के काल में नहीं मिलता है और इसी कारण से साजहां ने मक्का मदीना के मस्जिदों को भी दान दिया मुहमाद साब के मकवारा बनाने के लिए उन्होंने दो लाट प वी उस जमाने में एक करूर रुपया था, साज़ा ने, वाला कि, कंधार को जितने का प्रयास किया और सेंड्रेल एस्या को भी जितने का का प्रयास किया उनिमी को सफल नहीं हो पाये लेकिन उन्होंने एंभंदनगर को अपने सम्मराज है मिला लिया और गोलकुंडा और विजापूर को अपने अधीन करद अपनी सारभोमिक्ता सुिकार करवा लिया और इस तरह से मोगलों का सब्राज का काफी विस्तार हुआ अना कि यह विस्तार और अरंजब के समय में सबसे जादा हुआ था साजहां के पिरियड के एक सबसे वड़ी खासियत थी कि इस पिरियड में हिंदी लेंग्विज भासा और लिट्रेचर साहित का जवरदस्त विकास हुआ अब्दुल हमेद लाहूरी ने पात्सा नमा और अमीन कजवानी ने साजहां नमा किताब लिखा साजहां ने म्यूजिक मतर संगीत को जवरदस्त आस्रे दिया बहुत सारे मुजिशन्स मुगलों के दरवार में थे जिसे बाद में और अरंजेव ने दरवार से भगा दिया क्योंकि उसे म्यूजिक से कोई प्रेम नहीं था बहुत सारे संस्कृत के किताब बेद, पुरान, महावारत, रमायन का अनुबाद पर्सियन में किया गया और यद दाराशिकों के द्वरा जो साजहां का सबसे बड़ा कुदृता उसके द्वरा करवाए गया जगनात पंडित, चिंतामनी, सरस्वती, सुंदर दास जैसे प्रठ्षात, बिद्वान उनके दरवार में रहते थे लेकि दोस्तों सबसे ज़्यादा जो उनती हुआ हुआ था अस्थापत कलाम है जैसे कि आप जानते हैं कि ताजमल साजहां के द्वारा बनाया गया उसी तरह से दिली का लाल किला भी उनी के द्वारा बनाया गया मोती मश्जिद, दीवाने आम, दीवाने खास, आघरा के किले के अंदर बनाए गिया और रेड फोट जो उन्होंने दिली में बनाया उसमें उन्होंने जामा मश्जिद भी बनवाया और इसके अलावा लाहॉर में और अने जगों में अस्थापत कला में जवरस्त विकास उनके पिरेड में हुआ। साजहां ने इसके अलावा दो केनाल नहर के निर्मान करवाया। पहला रावी केनाल था जो करीब अंठानवे माईल लंबा था। और वो लाहूर तक पोहुचता था। इसके अलावा एक नहर ए साह का भी उन्होंने मरमत और दुरुस्त कराने काम किया जो फिरोज तुगलत के द्वारा बनवाया गया था। दोस्तों आखिर साजहां का रिलिज़स फॉलिशिम नदार्विक निती क्या था। तो हम देखते हैं कि इस वाती समय में उन्होंने इसलाम को फिवर किया। बहुत सारे हिंदु जमिनदारों ने जो मुस्लिम स्लेव्स को या गुलाम को अपने पास रखा था। उसे उन्होंने मना कर दिया। तीसरा उन्होंने पिलिग्रिम टेक्स अर्थार यात्रा कर पुनल लगा दिया। जैसे कि अकवर ने बंद कर दिया था। लेकिन कुछ दिनों के बाद में साज आहां के द्वारा इस आधिश को वुड्रॉव निरस्त कर दिया गया। मुगल कोट में पहले हिंदू उत्सा मनाई जाते थे जैसे दिवाली या होली इन हिंदू फेस्टिवल पर पूरी तरह से मनाई कर दी गई। अनारस एलावाद कस्मीर गुजरात में बहुत सारे टेंपूल मन्दिरों को द्वस्त कर दिया गया। उनी के पिरेड में प्रिंस औरंजेव के द्वारा ओर्चाप के बहुत सारे मंदिरों को तोड़ करके उसको मस्जिद में कनवर्ड कर दिया गया। और जुजहार सिंग के रिस्दारों को जवर्दस्ती मुसल्मान बनायने का प्रयास किया गया। आगरा में जो चर्च थे उसे द्वस्त किया गया। जिन हिंदुओं ने मुसलिम लड़कों से साधी किया था उसे उन्हें फोर्स किया गया कि मुसलिम लड़की को छोड़ दें, आजाद कर दें। इसके अलावा जो सबसे महत्पुर्ण साजां के द्वारा किया गया गया था कि अगर कोई हिंदू इसलाम में परिवर्टित होता है तो उसके बाद भी वह अपने पेटर्नल प्रोपर्टी में हिस्से का हगदार होगा। जो वार कैटिव थे अगर युद केदी उन्हें इसलाम में धर्म परिवर्टन किया गया गया। बहुत सारे क्रिमनल्स थे करनृट्स से उन्हें भी इसलाम में कनवर्ट किया गया। मुल्ला मुल्मियों को खुष करने के लिए उन्होंने मक्का में हजारों लाखो रुपे भेजे अकवर ने जिस राजपुत पॉलिशी को सुरू किया था और जिसमें राजपुतों को उचे-उचे ओधे पर रखा गया था अब साजहां के पिरेड में वो रिकोगनिशन और हिंदुों को सताने को परिशान करने का जो नहोंने बीडा उठाया था ऐसा काम साजहां के द्वारा नहीं किया गया एक बात और है कि बहुत सारे जो भी मैंने रेगुलिशन्स बताए वो साजहां ने अपने पिरेड के सेकेंड हाप में दाराशिको और जहान आरा जों तो मुगलकाल में हम देखते हैं वह बादसा उनके रिश्दार और नौगुल्स मतलब अमीरों तक सिमित था आम जंता गरीब थी साजहां ने अब लेंड रिवेन्यू एक पट्टा दो मना आधा हिस्सा कर दिया था जो सबसे ज्यादा अधिक था इसके पहले इतना में और उसके पहले प्राचिन भारत में लेंड रिवेन्यू अधिक से अधिक एक बट अच्छे भाग लिया जाता था लेकिन साजहां के काल में लेंड रिवेन्यू का प्रसत अब आधा हो गया जितना भी उत्पादन होगा उसका आधा हिसा मुगल समराट को जाएगा और से किसानों के हालत और ज्यादा खराब हो गई दोस्तों आप सब जानते हैं कि साजहां के पीरेड में ही वार अफ सक्सेशन उत्रादिकार की लड़ाई शुरूआ उनके चारों बेटों के बीच में और आन्तों गत्वा और अरंजेव ने साजहां को कैद कर लिया और करीब आठ साल तक कैद मेरें कभी बाहर नहीं निकल पाए उनके अन इतीन पुत्रों के हत्या और अरंजेव ने करवा दिया इस पिरियड में महिलाओं के स्तिधी ब्यातर नहीं हो पाई उन्हें अपने पिता की संपत्ति, खासकर हिंदू मैलाओं को अपने पिता की संपत्ति में उत्राधिकार का अधिकार प्राप्त नहीं था परदा सिस्टम हिंदूों में बहुत जवर्दस दंद से ब्याप्त हो गया साइन्स और टेक्नलोजी का कोई विकास इस पिरियड में नहीं हुआ और नेवल पावर जो है उसमें भी मुगलों ने यह खास करके साज आप पिरियड में जवर्दस काम नहीं किया गया और इसका दुस्परणाम बाद में हमें देखने को मिला जब अंग्रेजों ने बारी-बारी से हिंदुस्तान पर कभजा कर लिया उस समय में बहुत ज़्यादा पास्ट लणिंग ने इतिहास पढ़ने पर ज़्यादा फोकस किया जाता था इनोबेशन आविस्का डिस्कावरी में खोज पर ज़्यादा पढ़ाई नहीं की जाती तिया उस पर ज़्यादा ज्यान नहीं दिया जाता था हाला कि साहजां के पिरेन में बहुत ज़्यादा आर्थिक विकास हुआ टेड और मैनुफेक्चर और कॉमर्स मतला बानिज और व्यवसाय भी काफी बढ़े लेकि इसमें प्रिमिटिव टूल का इस्तमाल किया जाता था कोई मसीन का इस्तमाल नहीं किया जाता था और चुकि हमारे देश में उस समय में भी धन का असमान विक्रन था जहां पर कि अधिकांस धन राजा रजवारों और नौगु सक्सिमित था तो इसके कारण से आर्टिजन्स मतलब कारिगर या मर्चंट नमने व्यापारी उस तर से पस्चमी देशों में विक्षित हुए इसके अलावा जो साजहां की जो प्रारंविक जो रिलीजेस पॉलिशन धार्मिक में थी वह भी धर्मानता की सिकार थी और हिंदूों के खिलाफ थी हाला कि बाद के पीरियड में उन्होंने उसमें कुछ सुधार किया लेकिन आर्ट और आर्किटेक्चर और लिट्रेचर के फिल्ड में था जहां पर की अभी हमने बताया के बहुत सारे जगों पर अस्थापतिकला का दुरुत गती से विकास हुआ खास करके आगरा दिली और लाहोर में बहुत सारे विद्वानों को संगर्षन साजहां के द्वारा कर दला गया लेकिन इनके परिएड में किसान सबसे ज्यादा ठ्रस्त हो गया था क्योंकि इनके उपर सबसे ज्यादा कर का बोज था और जिसका पढ़नाम हुआ कि और जजल के पीरियर में जाटों ने सकनाव्यों ने जॉरदस धंक से विद्वा किया तो इस तरह से हम दोस्तों कैसा रहा है इस पर आप अपनी टीप से जरूर अंकित करें अगर आपका कोई सुझाब हो आप जरूर एजए हैसे केडमी इंदौर यूटूब पर टाइप करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट से मुझे अब गत करा हैं थैंक्यू मेरी मुच